आज हम बात करने वाले हैं aspirin drug जो है उसके बारे में। aspirin एक जेनरिक नेम है, इसका जो केमिकल नेम जो होता है वो एसिटाइल सैलिसाइलिक एसिड होता है। ये N S I D analgesic antipyretic drug होती है जो मेनली पेन जो है और फीवर जो है उसको कम करने के लिए काम में ली जाती है। ये इकोस्प्रिन, aspirin, एस्प्रो, एप्रिन, डेलिस्प्रिन इतने ब्रांड नेम से आती है। बात करते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ action या फार्माकोडायनामिक। तो aspirin जो होता है वो क्या करता है कि साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम जो है उसको इनहिबिट करता है और उसका इनहिबिशन के कारण से प्रोस्टाग्लैंडिन जो है और थ्रोम्बोक्सिजन जो होता है उसका सिंथेसिस नहीं हो पाता। प्रोस्टाग्लैंडिन जो होता है वो एक प्रकार का इंफ्लामेटरी मीडिएटर होता है, उसका सिंथेसिस नहीं होने के कारण से इंफ्लामेशन जो है वो नहीं हो पाएगा, मतलब एक तरह से इंफ्लामेशन जो है वो रिड्यूस होगा। तो ये एंटी इंफ्लामेटरी की तरह काम करती है। सेकंड, प्रोस्टाग्लैंडिन जो होता है वो क्या करता है कि नर्व इंपल्स जो होता है उसको स्टिमुलेट करता है, उसके कारण से पेन होता है। तो aspirin जो है वो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस नहीं करता है और उसके कारण से पेन इंपल्स जो होते हैं उसका ट्रांसमिशन जो होता है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर कम होगा और जिससे पेन जो है वो रिलीव होगा, मतलब एक तरह से एनाल्जेसिक जो है उसकी तरह एक ड्रग काम करेगी। तीसरा, प्रोस्टाग्लैंडिन जो होता है वो हाइपोथैलेमस का जो टेम्परेचर रेगुलेटिंग सेंटर जो उसका है उसको स्टिमुलेट करता है, उसके कारण से फीवर आता है। aspirin जो होता है वो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस नहीं होगा, जिससे हाइपोथैलेमिक थर्मोस्टेट जो होता है उसके अंदर मॉडिफाई करेगी ये, और जिससे क्या होगा पेरिफेरल वेसोडाइलेटेशन होगा और स्वेटिंग होगी, मतलब पेरिफेरल ब्लड वेसल्स जो होती है वो डायलेट हो जाएगी और साथ ही साथ स्वेटिंग होगी। उससे क्या होगा बॉडी टेम्परेचर जो है वो क्या होगा कम हो जाएगा, मतलब फीवर जो है वो सबसाइड होगा। तो एक तरह से एंटीपायरेटिक action जो है वो हो जाएगा ड्रग का। अगली चीज़ थ्रोम्बोक्सिनेज जो होता है उसका इनहिबिशन करती है। ये थ्रोम्बोक्सिनेज जो होता है वो मेनली क्या करता है कि प्लेटलेट जो है उसका एग्रीगेशन का काम करता है, इससे ब्लड की क्लॉटिंग होती है। उसका अगर इनहिबिशन होगा तो इससे क्या होगा कि प्लेटलेट एग्रीगेशन जो होगा वो इनहिबिट हो जाएगा। तो एक तरह से ये एंटी प्लेटलेट जो है उसकी तरह एक्ट करेगी, मतलब प्लेटलेट जो होता है उसको इकट्ठा होने नहीं देती। इसके अलावा एक तरह से ये ड्रग जो है वो क्या करती है, विटामिन के जो है उसके सिंथेसिस को इनहिबिट करती है और उसके कारण से लीवर के अंदर जो क्लॉटिंग फैक्टर जो है उसका निर्माण नहीं हो पाएगा। तो दोनों ही एंटी प्लेटलेट और क्लॉटिंग फैक्टर का निर्माण नहीं होगा और उसके कारण से क्या होगा ब्लड के अंदर जो क्लॉटिंग जो है वो रिड्यूस हो जाएगी, मतलब ब्लड के अंदर क्लॉट जो है वो नहीं बनेंगे। तो ये तो इसका मैकेनिज्म ऑफ action या फार्माकोडायनामिक हो जाएगा। अब बात करते हैं हम इसका यूज़ जो है मतलब क्या काम आती है ड्रग। तो मेनली एक तो ये पेन रिलीफ जो है मतलब दर्द जो इसको कम करने के लिए काम में ली जाती है। दर्द लो से मॉडरेट दर्द होता है, मतलब हल्का और मध्यम दर्द जो होता है, जैसे कि हेडेक के अंदर, माइग्रेन के अंदर, मेंस्ट्रुअल क्रैम्प जो है उसके अंदर, या डिसमेनोरिया की कंडीशन जो है उसमें जो दर्द हो रहा है तो उसको कम करने के लिए काम में ली जाती है। सेकंड, इन्फ्लामेटरी कंडीशन जो है उसके ट्रीटमेंट में भी ये काम में ली जाती है, जैसे रूमेटिक फीवर जो है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, ओस्टियो आर्थराइटिस है, एस एल ई मतलब सिस्टमेटिक ल्यूपस एरिथमेटस जो है, टेंडोनाइटिस है, पेरिकार्डाइटिस है, तो इनके उपचार में भी ये ड्रग काम में ली जाती है। तीसरा, हार्ट अटैक और स्ट्रोक जो है उसके ट्रीटमेंट में भी ये ड्रग जो है वो काम में ली जाती है। एक एम आई जो है मतलब मायोकार्डियल इन्फेक्शन जो होता है उसके प्रिवेंट करने के मतलब उससे बचाव करने के लिए भी काम में ली जाती है। इसके अलावा एम आई अगर पेशेंट को आ रहा है तो दोबारा एम आई नहीं आए, उसको हार्ट अटैक नहीं आए तो उसके लिए भी ड्रग जो है वो काम में ली जाती है। एक कैंसर जो है उसके प्रिवेंशन के अंदर मतलब कोलोरेक्टल कैंसर जो है उसको प्रिवेंट करने के लिए भी ड्रग जो है काम में ली जाती है। इसके अलावा थ्रोम्बो एम्बोलिज्म जो है उससे बचाव करने के लिए भी ड्रग जो है उसका उपयोग किया जाता है। तो aspirin जो है इसके यूज़ मतलब क्या काम आती है वो हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसका dose और रूट। तो dose के अंदर एक तो एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक मतलब पेन जो है और फीवर जो है उसको कम करने के लिए एडल्ट के अंदर ये ओरली जो है वो 350 से 750 मिलीग्राम क्यूआईडी मतलब दिन में चार बार दी जाती है। मैक्सिमम dose जिसका जो रहता है वो फोर ग्राम पर डे रहता है, उससे ज़्यादा ये नहीं दी जाती। चाइल्ड के अंदर ये ओरली 40 से 65 मिलीग्राम पर केजी पर डे जो है दिन में चार बार जो है वो ये दी जाती है। एक आर्थराइटिस की कंडीशन जो है तो उसके ट्रीटमेंट के अंदर एडल्ट जो है उसके अंदर इसका dose जो रहता है वो orally 3.5 to 5.4 gram per day रहता है, जो कि चार डिवाइडेड dose के अंदर मतलब दिन में चार बार इस dose को डिवाइड करके दिया जाता है। जबकि चाइल्ड के अंदर ये 90 टू 100 मिलीग्राम पर केजी पर डे जो है वो फोर dose के अंदर ओरली दी जाती है। एक थ्रोम्बो एम्बोलिक डिसऑर्डर की कंडीशन है, उसमें ओरली 325 टू 650 mg जो है वो दिन में एक बार या दिन में दो बार ये दी जाती है। एम आई प्रोफाइलेक्टिक मतलब हार्ट अटैक जो है उससे बचाव के अंदर इसका जो dose रहता है एडल्ट के अंदर वो orally 80 to 325 milligram per day रहता है। फिर ड्रग कॉम्बिनेशन तो aspirin जो है उसको अदर ड्रग जैसे एट्रोवास्टेटिन जो होता है, क्लोपिडोग्रेल है, तो उसके कंबाइन में भी दी जाती है। फिर है aspirin जो इसकी फार्माकोकाइनेटिक मतलब ड्रग का मूवमेंट बॉडी में कैसे होता है, तो aspirin जो होती है वो उसका एब्जॉर्प्शन 80 से 100 परसेंट जो है वो स्टोमक या अपर स्मॉल इंटेस्टाइन जो है वहाँ पर होता है। इसका जो action का ऑनसेट टाइम जो होता है वो पंद्रह मिनट होता है, पंद्रह मिनट के अंदर अपना इफेक्ट जो है शुरू कर देती है, क्योंकि पीक जो होता है वो टू our का रहता है। डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है इसका ड्रग का वो पूरी बॉडी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होता है, ऑलमोस्ट सभी बॉडी के सभी टिश्यू के अंदर ड्रग जो है वो पहुंचती है। इसके अलावा प्लेसेंटा जो होता है उसको भी ये ड्रग जो है वो क्रॉस करती है। मेटाबॉलिज्म अगर देखें ड्रग का तो गैस्ट्रिक म्यूकोसा जो होता है उसके अंदर ये ड्रग जो होती है वो सेलिसाइलेट के अंदर हाइड्रोलाइज हो जाती है। उसके बाद ये सेलिसाइलेट जो होता है वो लीवर के अंदर मेटाबोलाइज होता है। एलिमिनेशन या एक्सक्रीशन अगर देखें तो 50 परसेंट ड्रग जो होती है वो दो से चार घंटे के अंदर यूरिन जो है उसके द्वारा बाहर निकल जाती है। इसके अलावा ब्रेस्ट मिल्क जो है उसके अंदर भी ड्रग का एक्सक्रीशन होता है। तो ये तो इसके फार्माकोकाइनेटिक हो गई। अब बात करते हैं ड्रग जो है इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन मतलब किस कंडीशन में ड्रग जो है अवॉइड की जाती है, नहीं दी जाती है। तो एक तो हाइपर सेंसिटिविटी या एलर्जी की कंडीशन, मतलब पेशेंट को यदि aspirin से एलर्जी है तो उनको ये ड्रग नहीं दी जाती। एक जीआई अल्सरेशन की कंडीशन है, जैसे पेप्टिक अल्सर यदि है तो उसमें भी अवॉइड की जाती है। इसके अलावा जीआई ब्लीडिंग या ब्लीडिंग की डिसीज कंडीशन है तो उसमें भी अवॉइड की जाती है। एक डेंगू फीवर जो है उसके अंदर भी ड्रग जो है अवॉइड की जाती है, क्योंकि डेंगू के अंदर प्लेटलेट जो होता है वो कम हो जाता है और aspirin जो होता है वो भी क्या करता है, प्लेटलेट जो है उसको रिड्यूस करने का काम करता है, तो उसके कारण से डेंगू फीवर के अंदर ड्रग जो है उन्हें दी जाती है। इसके अलावा विटामिन के डेफिशिएंसी या हीमोफीलिया जो है तो इस कंडीशन में ड्रग को अवॉइड किया जाता है क्योंकि उसके कारण से ब्लीडिंग जो है उसकी संभावना बढ़ सकती है। इसके अलावा प्रेगनेंसी के अंदर ड्रग जो इसको अवॉइड किया जाता है, स्पेशली थर्ड ट्राइमेस्टर जो है उसके अंदर ड्रग जो है वो नहीं दी जाती। एक दो साल से छोटे बच्चे जो है उनमें भी ड्रग नहीं दी जाती। एक रेई सिंड्रोम जो है या क्रॉनिक अर्टिकेरिया की कंडीशन है तो उसमें भी ड्रग जो है क्वेश्चन के साथ दी जाती है। तो ये तो ड्रग जो इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन हो गए। side effect या एडवर्स इफेक्ट क्या हो सकता है, तो कॉमन एडवर्स इफेक्ट जो रहते हैं वो होता है एक तो स्टोमक इरिटेशन, मतलब स्टोमक के अंदर इरिटेशन कर सकती है।
इनडाइजेशन जो है मतलब अपच की समस्या हो सकती है। इसके अलावा नोजिया वोमिटिंग जो है वो हो सकता है। कुछ लेस कॉमन side effect रहते हैं उसमें एक तो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया मतलब प्लेटलेट जो है वो काउंट कम होना, एक स्टोमक के अंदर ब्लीडिंग का होना, एक ब्लीडिंग टाइम जो है उसका प्रोलॉन्ग हो जाना, या ब्रोंकोस्पाज्म की कंडीशन जिसके कारण से अस्थमा जो है उसके सिम्टम और ज़्यादा सीवियर हो सकते हैं। जो है उसके ओवरडोज के कारण से कानों के अंदर भराव जो है वो टिनिटस जो है वो मतलब कानों में घंटे सुनाई देना या हियरिंग लॉस जो है वो कंडीशन हो सकती है। फिर बात करते हैं ड्रग इंटरेक्शन, मतलब aspirin किन ड्रग के साथ इंटरेक्ट करती है, तो aspirin मैक्सिमम ड्रग जो इसके साथ इंटरेक्ट करती है जैसे मेथोट्रेक्सेट जो है उसके साथ देने पर इसकी टॉक्सिसिटी जो है वो इंक्रीज हो सकती है। एक वारफेरिन के साथ देने पर इसकी ब्लीडिंग रिस्क जो है वो बढ़ सकती है। इसके अलावा एंटी डिप्रेसेंट जो है उसके साथ भी ब्लीडिंग की रिस्क जो है वो ज़्यादा हो सकती है। एसिटाजोलामाइड या एमोनियम क्लोराइड जो है उसके साथ दिए जाने पर रीनल एलिमिनेशन जो है वो कम हो जाएगा और उसके कारण से ब्लड के अंदर aspirin का कॉन्सेंट्रेशन जो है वो बढ़ सकता है, मतलब मात्रा ब्लड के अंदर बढ़ सकती है। एक पेन किलर जैसे आइबुप्रोफेन, डाइक्लोफेनिक जो है उसके साथ अगर दी जाती है तो उसके कारण से फिर स्टोमक ब्लीडिंग जो है उसकी संभावना बढ़ सकती है। तो ये तो इसके ड्रग इंटरेक्शन जो है वो हो जाएंगे। लास्ट हम बात करते हैं हम कि aspirin के समय क्या नर्सिंग केयर प्रोवाइड करनी है। तो एक तो ड्रग जो है इसको कभी भी खाली पेट जो है वो नहीं ली जाती है, मतलब ड्रग जो है वो खाना खाने के बाद ही लेनी। एक ड्रग जो है उसको एक ग्लास मिल्क जो है उसके साथ लेने की एडवाइस देनी है, क्योंकि ड्रग जो है वो गैस्ट्रिक इरिटेशन कर सकते हैं, एच सी एल का प्रोडक्शन इंक्रीज हो सकता है, तो उसके कारण से मिल्क के साथ लेने पर एसिडिटी की समस्या जो है वो कम हो सकती है। एक कोई भी फिजिकल एक्टिविटी या एक्सरसाइज जो है वो करने से 30 मिनट पहले ड्रग को लेना है। ड्रग लेने के तुरंत बाद फिजिकल एक्टिविटी या हैवी एक्सरसाइज जो है वो अवॉइड करनी चाहिए। एक डिसमेनोरिया जो है उस कंडीशन में यदि ड्रग ली जा रही है तो मेंसेस जो है वो शुरू होने से एक या दो दिन पहले ये ड्रग जो है उसको लेना चाहिए। सर्जरी जो है वो करवाने के एक सप्ताह पहले ड्रग जो है उसको डिसकंटिन्यू या बंद कर देना चाहिए, क्योंकि इसके कारण से क्लोटिंग की प्रक्रिया जो है वो धीमी हो सकती है, तो सर्जरी के बाद ब्लीडिंग की संभावना जो है वो ज़्यादा हो सकती है। इसके अलावा महिलाओं के अंदर लंबे समय तक ड्रग का इस्तेमाल किया जाता है तो उनमें आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया जो है उसकी संभावना हो सकती है। तो ये था aspirin जो होता है वो। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम कुछ और ड्रग जो इसके बारे में बात करेंगे। नर्सिंग रिलेटेड वीडियो देखने के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.